जय हिंद। इस वीडियो में लोग Alok industry कंपनी के बारे में बात करेंगे। पिछले कुछ दिनों से जब से इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं, इस कंपनी के share price में काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिल रही है। अब सवाल यह है कि तेजी कहां तक देखने को मिल सकती है, नए लोगों के लिए इस कंपनी में कोई अपॉर्चुनिटी है या नहीं, जो लोग पहले से इस कंपनी के शेयर बाई करके रखे हुए हैं और उन्हें एक अच्छी खासी प्रॉफिट हो गई है तो क्या उन्हें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, फ्यूचर क्या है इस कंपनी का, हर एक चीज़ पर तसल्ली से बात होगी। आप बने रहे वीडियो के लास्ट तक, बिना किसी भूमिका के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। देखेंगे दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे Alok industry जो कंपनी है करती क्या है। तो यह जो कंपनी है टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है और सूती वस्त्र का परिधान बनाती है। लेडीज गवर्नमेंट और होम टेक्सटाइल का यह निर्माण करती है। काफ़ी शानदार प्रोडक्ट बनाती है यह कंपनी। इस कंपनी के प्रोडक्ट विदेशों तक में, या ये कहें कि विदेशों में ज़्यादा ट्रांसफर किए जाते हैं तो अच्छा होगा। तो काम समझ गए। अब आइए फंडामेंटल देखते हैं। मार्केट कैप है इस कंपनी का चौदह हज़ार पैंसठ करोड़ रुपए। जी, मार्केट कैप के लिहाज से आपको अंदाजा लग गया कंपनी एक मिड कैप स्टॉक बन चुकी है, पेनी स्टॉक तो रही नहीं। Share price है उनतीस रुपये चालीस पैसा। देखिए share price पिछले कुछ दिनों से आप चार्ट में देखेंगे तो एक रेंज में ट्रेड कर रहा था। इस रेंज से अब बाहर निकला है, करीब बाईस रुपये के आसपास से ये ऊपर की तरफ छलांग लगाया है तो उनतीस रुपये चालीस पैसा के आसपास तक आया है। हाई देखेंगे तो हाई लगाया है पैंतीस रुपये अस्सी पैसा का, अर्थात इस कंपनी का share price अधिकतम यहाँ तक आया है। यहीं तक आने के बाद share price में डाउनफॉल शुरू हुआ था और share price नीचे गया था, तब से एक रेंज में ही लगातार ट्रेड कर रहा था। फिलहाल थोड़ा सा आपको प्राइस परफॉर्मेंस दिखाता हूँ पिछले कुछ दिनों में किस तरह इस कंपनी ने अपने निवेशकों को शानदार रिटर्न दिया है। एक सप्ताह में देखेंगे तो 0.85%, एक सप्ताह में 0.85% मत देखिए, यह देखिए कंपनी का रिटर्न पॉजिटिव में है, लेकिन वहीं आप एक माह में देखेंगे तो निगेटिव में है, क्योंकि पिछले एक माह से लगभग इस कंपनी का share price एक रेंज में ही ट्रेड कर रहा था, उससे बाहर निकल ही नहीं पा रहा था, तो कहाँ से ऊपर जाएगा। लेकिन अगर पिछले तीन माह में देखेंगे तो उनतीस पॉइंट तीन नौ परसेंट और साल भर में देखेंगे तो बयालीस पॉइंट आठ दो परसेंट का शानदार रिटर्न कंपनी ने दिया है। इसका टारगेट है पैंतीस रुपये छत्तीस पैसा। अगर कोई बाधा नहीं आता है तो कंपनी का share price अपने इस हाई को ब्रेक कर सकता है, और अगर इसको ब्रेक कर दिया तो पूरी संभावना है कि बावन रुपए के आसपास तक इस कंपनी का share price जा सकता है। लेकिन मार्केट में अभी बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी बना हुआ है, रूस और यूक्रेन के बीच तनातनी है। अब भारत में भी देखेंगे तो एक बैंक फ्रॉड फिर कर लिया है, तो इस सब news के चलते अगर कंपनी का share price डाउन जाता है तो इसका सपोर्ट लेवल रहेगा सत्ताईस रुपये बयालीस पैसा। अब थोड़ा सा फंडामेंटल की बात करते हैं। देखेंगे सबसे पहले क्वार्टर थ्री के जो कंपनी के रिजल्ट आए थे कुछ दिन पहले, उसमें कंपनी का रेवेन्यू एक हज़ार नौ सौ दस करोड़ से बढ़कर दो हज़ार एक सौ बयालीस करोड़ रुपया हो गया है, अर्थात तीन माह में उन्नीस सौ दस से बढ़कर इक्कीस सौ बयालीस करोड़ हो गया है। कितना शानदार मतलब कंपनी ने रेवेन्यू गेन किया है। बात करें पीएटी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जो टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है, तो देखेंगे क्वार्टर टू में कंपनी को माइनस चौरासी पॉइंट एक एक करोड़ का लॉस था, अर्थात करीब चौरासी करोड़ का लॉस था। तीन माह में इस कंपनी ने उस लॉस को रिकवर करते हुए सिर्फ माइनस जीरो पॉइंट जीरो नौ या अर्थात नौ हज़ार के आसपास कंपनी के ऊपर सिर्फ मतलब लॉस रह गया है। तो ये कहीं ना कहीं बेहतर काम कर रही है कंपनी, तभी उसकी बदौलत यह लॉस कम हो पाया और रेवेन्यू इतना गेन हुआ है। बात करें अर्निंग पर शेयर की तो आप देखेंगे माइनस जीरो पॉइंट वन सेवन से कम होकर सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो जीरो रह गया है, अर्थात जो पहले सत्रह पैसा माइनस में था अर्निंग पर शेयर, अब वो माइनस में नहीं रहा, कंपनी उस माइनस से बाहर निकल आई है।
ज़ीरो ज़ीरो रह गया। लेकिन जब आप यहाँ देखते हैं कि कंपनी का रिजर्व माइनस में है तो तनाव होता है। देखिए माइनस अठारह हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ का कंपनी के पास जो रिजर्व है वो माइनस में है। कहने का मतलब है कि बुरे टाइम में कंपनी सस्टेन नहीं कर पाएगी। अगर कोई पेंडेमिक आ जाता है तो ये ना अपने शेयर होल्डर्स को संभाल पाएगी, ना अपने कंपनी को संभाल पाएगी। कर्जा भी कंपनी के ऊपर काफ़ी है, चौबीस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपए का कर्जा है। और दोनों में एक चीज़ समानता है कि दोनों क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है। होना यह चाहिए कि कंपनी अगर क्वार्टर टू क्वार्टर अपने आप के रिजल्ट को इम्प्रूव कर रही है तो कर्जा को भी कम करना चाहिए, लेकिन ना तो कर्जे कम हो रहे हैं और कंपनी के जो रिजर्व माइनस में है ना वो कम हो रहे हैं। यही नहीं, ये देखिए एसेट्स की बात करें जो कंपनी के खुद की है वो आठ हज़ार तैंतालीस करोड़ की है और यह भी आप देखेंगे तो साल दर साल कम होते जा रहा है, जबकि कायदे से इसको बढ़ना चाहिए था। और लायबिलिटीज अर्थात जो दूसरों की संपत्ति जो कंपनी को लौटानी है किसी और को, वो देखेंगे तो पच्चीस हज़ार सात सौ सात सौ करोड़ का है और यह साल दर साल बढ़ते जा रहा है। कहने का मतलब कि जो चीज़ कम होना चाहिए वो बढ़ रहा है और जो ज़्यादा होना चाहिए वो कम हो रहा है। अच्छी बात यह है कि कंपनी एएसएम या जीएसएम लिस्ट में नहीं है। दूसरी अच्छी बात यह है कि कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग पचहत्तर परसेंट के आसपास है, जो काफ़ी ठीक है। इसमें एफआईआई वालों की भागीदारी अर्थात फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर की हिस्सेदारी काफ़ी तेजी से बढ़ रही है। पिछले साल दिसंबर दिसंबर 2020 में सिर्फ पॉइंट वन वन परसेंट की हिस्सेदारी थी, जो इस बार दिसंबर 2021 में बढ़कर one point four five percent की हिस्सेदारी हो गई है। और ये जो कंपनी इसका प्रोडक्ट विदेशों तक में जाता है तो जाहिर सी बात है कि विदेशी निवेशक इसके प्रति आकर्षित होंगे। डीआई वालों की भी हिस्सेदारी है इस कंपनी में, देखिए zero point seven four percent, मतलब होल्डिंग्स पैटर्न पर देखें तो कंपनी घरेलू काज का घरेलू स्तर पर और विदेशी स्तर पर कामकाज बेहतर करते हुए दिख रही है। पब्लिक के पास सिर्फ बाईस पॉइंट एट वन परसेंट की हिस्सेदारी है, ठीक है। अगर और अच्छी बात बताएं तो इसमें संतानवे परसेंट लोग इस कंपनी को अभी बाई करने के लिए कह रहे हैं, इतना बुरा फंडामेंटल होने के बावजूद। ये सिर्फ शॉर्ट टर्म के नज़रिए से कि आप बाई कीजिए, प्रॉफिट बुक कीजिए और निकलते बनिए। देखिए वन परसेंट लोग सिर्फ होल्ड करने के लिए कह रहे हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में इस कंपनी में रुकना लंबे समय तक के लिए मुनासिब नहीं होगा, इसलिए शॉर्ट टर्म में आइए, खरीदिए, पैसा बनाइए और चलते बनिए। सेल करने के लिए सिर्फ दो परसेंट लोग कह रहे हैं तो इसको निगलेक्ट करके चलिए। अगर ओवरऑल बात करें तो Alok industry जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उस सेक्टर का भारत में भविष्य है और भारत सरकार भी टेक्सटाइल सेक्टर को लेकर काफ़ी क्यूरियस है। बांग्लादेश हमसे सूती वस्त्र के कपड़े बनाने में आगे निकल चुका है, तो कहीं ना कहीं सरकार चाहेगी कि हमारा देश सबसे आगे रहे इस मामले में। तो फिर भी अगर इस उद्देश्य से आप कंपनी में रुकते हैं तो ठीक है, लेकिन फंडामेंटल को नज़रिए से लंबे समय तक इसमें रुकना मुनासिब नहीं होगा। अगर आप नए हैं इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं तो बेशक जब इसका share price अभी तो अप ट्रेंड में है, अभी नहीं, जब डाउन आएगा पच्चीस छब्बीस रुपये के आसपास आएगा तो बाई कर लीजिएगा, लेकिन आप उसमें हमेशा उतना ही रुपये लगाइए जितना आपको लॉस हो जाए तो तनाव नहीं हो। और जो नए, जो पहले से इस कंपनी के शेयर खरीद के बैठे हुए हैं, अगर उन्हें अच्छी खासी प्रॉफिट हो गई है तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक इसमें रुकना अभी मुनासिब नहीं होगा। उम्मीद है कि जो अगले क्वार्टर का रिजल्ट आएगा उसमें अगर कंपनी कुछ ठीक ठाक करते हुए दिख रही है, अर्थात कंपनी के कर्जे कम हो रहे हैं, रिजर्व भी मतलब माइनस से कम हो रहा है, तब आप उसमें लंबे समय के लिए इस कंपनी को चूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैंने जो बातें बताई आपको समझ में आए होंगे। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।